हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों देखिए, मैट्रिमोनियल विवादों की वजह से बहुत सारा डिप्रेशन लोगों के दिमाग में जन्म ले रहा है और इस डिप्रेशन के तहत कई बार वो गलत सोच उनके मन में आने लगती है और कई बार ऐसा होता है कि जान देने के विचार भी दिल में आते हैं। ये लड़के के साथ भी हो सकता है और लड़की के साथ भी हो सकता है। सबसे पहले तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको कहना चाहूँगा कि इस सोच को दूर दूर तक भी अपने आसपास मत भटकने दें, क्योंकि ज़िंदगी बहुत कीमती है। और दोस्तों आज इस मामले में मैं आपको एक Latest Judgement बताने वाला हूं अभी हाल ही का। दोस्तों देखिए, बहुत सारे मामले ऐसे होते हैं जहां पर आपकी मैरिज होती है, मैरिज के बाद पत्नी पक्ष की तरफ से आपको धमकी आने लगती है, पत्नी धमकी देने लगती है कि भाई ऐसा है, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मैं अपनी जान दे दूंगी, तुम सब फंस जाओगे, सुसाइड नोट लिख के जाऊंगी। और दोस्तों ऐसा बहुत सारे मामलों में होता है जहां पर इस धमकी के तहत पति भी डिप्रेशन में आ जाता है और फिर उसके मन में भी इस तरह के गलत थॉट्स आने लगते हैं। और दोस्तों वाइस वर्सा भी हो सकता है। तो मैं यही कहूंगा, चाहे आप हस्बैंड है चाहे वाइफ है, इस सोच से बिल्कुल दूर रहे, चाहे आपके बीच में कितने गृह क्लेश क्यों नहीं है, लेकिन कभी भी ये मत सोचिए कि हम जान दे देंगे। ये सबसे बड़ा कायरता का काम है। अब दोस्तों बहुत से मामले ऐसे होते हैं जहां पर पत्नी की किसी कारण से मृत्यु हो जाती है उसके वैवाहिक जीवन के दौरान, और उसका जो पति होता है और जो परिवार वाले होते हैं, चाहे वो उसके लिए दोषी हैं चाहे वो उसके लिए दोषी नहीं है, लेकिन उनके ऊपर मुकदमा चलता है और कई बार तो मर्डर केस भी चलता है। तो दोस्तों ऐसा ही एक मामला मैं आपको यहाँ बताने वाला हूं जिसमें पति के ऊपर मुकदमा चला इस तरह का। हुआ क्या कि पत्नी और पति दोनों के बीच में गृह क्लेश होता था, तो गृह क्लेश से बचने के लिए वो दोनों लोग अलग जाकर के निवास करने लगे। अब दोस्तों वहां पर एक दिन क्या हुआ कि पत्नी की मृत्यु हो गई और जब पता चला, उसके परिवार वाले आए तो देखा जो पति था वो पत्नी के पास ही बैठा हुआ है। और जब उसे कारण पूछा गया तो उसने बोला कि इसने जो है पॉइजन कंज्यूम कर लिया। अब देखिए रीजंस क्या होंगे उसके पीछे के, वो तो उन्हें ही पता होगा। अब जीवन में बहुत सारी मानसिक परेशानियां होती हैं, वैवाहिक परेशानियों के अलावा भी बहुत कुछ होता है और कई बार बहुत छोटी छोटी सी बातों को भी हम अपने दिल पे ले लेते हैं, तो कुछ नहीं पता क्या रीजन रहा होगा, लेकिन जो पति ने बताया वो ये बताया। अब मुकदमा कायम हो गया। अब मुकदमा कायम हो गया, 498A लगा, 304B लगा, 302 लगा और दोस्तों ट्रायल चला। ट्रायल कोर्ट ने 498A में भी और 304B में भी पति को दोषी करार करते हुए सजा दे दी। अब पति अपनी तरफ से आया था ऑनरेबल हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट में पूरा मामला चल रहा था। तो अब देखिए था क्या, जब देखिए किसी की मृत्यु होती है तो ये देखा जाता है कि उस मृत्यु का कारण क्या है। यदि उस मृत्यु का कारण क्रुएल्टी है, यदि उस मृत्यु का कारण dowry demand है, तो डेफिनेटली वो 304B की श्रेणी में आता है, यानी dowry death की श्रेणी में आता है। लेकिन दोस्तों इस मामले में यह था कि जो पति था, पति पर यह इल्जाम था कि उसने पत्नी के घर वालों से पैसे मांगे और अपनी नौकरी के लिए पैसे मांगे, तो ऐसे में उसने dowry demand की है, इससे उसको क्रुएल्टी हुई और उसकी डेथ का कारण भी यही है। अब यहाँ पर हाईकोर्ट ने पूरे तथ्यों को जब देखा तो ये माना कि यदि हस्बैंड पत्नी के घर वालों से पैसे मांगता है अपनी नौकरी के लिए लेकिन साथ ही एश्योरेंस देता है कि केवल मेरे को चाहिए कुछ समय के लिए, आज उधार मैं आपसे ले रहा हूं, मैं आपको वापस दे दूंगा। ऐसे प्रूफ रिकॉर्ड पे थे, ऐसे लेटर थे जिसमें उसने वापस देने की एश्योरेंस दी थी। तो कोर्ट ने माना ये डाउरी डिमांड नहीं कहलाएगी। और दोस्तों देखिए, जब दो परिवारों का रिश्ता जुड़ता है तो कई बार जो होता है वो हस्बैंड लड़की वालों की हेल्प करता है, कई बार लड़की वाले भी हस्बैंड और हस्बैंड की फैमिली की हेल्प करते हैं। लेकिन जब बात बिगड़ती है तो इसी हेल्प को डाउरी बोला जाता है कि भाई उसने डाउरी मांगी। इस मामले में भी यही कहा गया कि जो उसने जॉब के लिए पैसा मांगा वो डाउरी थी, बट कोर्ट ने निर्णय लिया कि इसको डाउरी नहीं कह सकते। अब दोस्तों इस मामले में ट्रायल कोर्ट ने पति को 302 से बरी कर दिया था, लेकिन 304 बी और चार सौ अट्ठानवे में सजा दी थी और जितने को एक्यूज थे उन सबको बरी कर दिया गया था, मतलब उन पर कोई भी क्लेम नहीं था। इसका शायद सबसे बड़ा रीजन ये भी था क्योंकि पति पत्नी दोनों अलग निवास करने लगे थे, इसलिए उनका बचाव हो गया। अब यहां पर ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा ये जिस तरह से बताया है कि पति ने अपनी नौकरी के लिए पैसा मांगा था, ये डाउरी की डेफिनेशन में नहीं आता है। As per section two of dowry prohibition act में डाउरी की जो डेफिनेशन है उसके अंतर्गत ये नहीं आएगा। और जो इसमें लिखा है कि उन्होंने डिमांड्स करी और डिमांड्स की वजह से टॉर्चर हुआ, तो ऐसी डिमांड्स का भी कोई ठोस प्रूफ नहीं है। और कोर्ट ने यहाँ पे यह भी कहा कि यहाँ पर एक कनेक्शन बहुत जरूरी है। किस चीज में connection? Facts of cruelty, demand of dowry and death, इन तीनों के अंदर एक कनेक्शन होना चाहिए। डेथ से जस्ट पहले कोई क्रूअल्टी हुई हो, और इस मामले में डेथ से जस्ट पहले क्रूअल्टी या डाउरी डिमांड के कोई भी साक्ष्य अवेलेबल नहीं थे। हालांकि प्रोसिक्यूशन ने साबित कर दिया था कि जो डेथ हुई है ये मैरिज के सात साल के अंदर अंदर हुई है, लेकिन जो यहां पर डेथ है वो नॉर्मल परिस्थितियों के अंतर्गत हुई है और 304 बी धारा के जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो सारे के सारे यहां पर सेटिस्फाई नहीं होते हैं। तो यहां पर ऑनरेबल हाई कोर्ट ने क्या किया, 304 बी धारा में जो उसको Conviction किया गया था उसको सेटिस्फाइड कर दिया, लेकिन 498A IPC के अंतर्गत जो उसका Conviction था उसको बरकरार रखा, यानी कि एक बड़ी धारा बड़ी सजा से वो फ्री हो गया। लेकिन दोस्तों चार सौ अट्ठानवे में तब भी फंस गया। अब गलती थी या नहीं थी ये तो पूरा केस देखने के बाद, पूरे फैक्ट्स देखने के बाद ही बताया जा सकता है। और सच्चाई कई बार ऐसा होता है कि केस को पढ़ने से भी पता नहीं चलती, कुछ और ही होती है, तो आप कुछ कह नहीं सकते। लेकिन मामले के बेस पर हम इतना तो जान ही सकते हैं कि भाई इसमें किसी की जान गई। अब क्या रीजन उसके थे पता नहीं, लेकिन जो मेरा वीडियो बनाने का मकसद है एक तो ये कि आपको मैं बताऊं कि ऐसी परिस्थिति किसी के साथ भी बन सकती है। यदि आपको आपकी पत्नी के द्वारा किसी भी परिस्थिति में ये कहा जा रहा है कि वो अपनी जान दे देगी, और आजकल क्या है बच्चों में सब्र पेशेंस नहीं होता, और पति या पत्नी थोड़ा सा भी गृह कलेश होने पे ऐसा कई बार कर देते हैं, हम रोज आए दिन न्यूज़पेपर्स में सब चीज़ें पढ़ते हैं। तो दोस्तों केस वेस तो जो है वो ठीक है, लेकिन जान बहुत कीमती है किसी की भी, तो कभी भी आप ऐसा स्टेप ना उठाएं जिससे आपकी जान चली जाए, क्योंकि हो सकता है आप किसी एक के लिए इंपॉर्टेंट ना हो, लेकिन उसके अलावा बहुत सारे लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो, तो आपको ऐसा कभी भी नहीं करना है। आप लोगों की हेल्प के लिए इस मामले का Judgement आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप इस पूरे मामले की जानकारी ले सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.